हेलो एब्रिवन वेल्कम टू टेस्टी एचाइक विद दिव्या आज की रेसिपी है वाइट सॉस पैनी पास्टा जोसकी सभी का फेवरिट होता है इस्पेशली बच्छों का तो बहुत ही फेवरिट होता है तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस टेस्टी सी रेसिपी को ल सबसे पहले पास्टा को बॉइल करने के लिए दो कब पानी लिया है एक टेबल स्पून ओइल एक टेबल स्पून नमग और उसके बाद मैंने इसमें पास्टा और कौन दोनों साथ में डाल दिया है यहां पर मैंने पैनी पास्टा यूज किया है मेरा पास्टा बॉइल हो चुका है इसको चेक करने के लिए मैंने इसे प्लेट में निकाला और नाइफ से सेंटर से कट करके देखा तो इसमें आपको वाइट लियर दिखेगी इस स्टेज को बोलते अलदानते और उसके बाद सेकेंड टेप यह है आपको फटाफट से इसे रणिंग बॉटर में साथे हो जाए तब मैंने इसमें दो प्याच बहुत ही अच्छे से फाइनली चॉप्ट करके एड़ किये और इसको भी मैं हलके हलके साथे कर लोगी आपको ज्यादा कुप नहीं करना बस आपको इसने साफ्ट कर लेना उसके बाद इसमें हम एड़ करेंगे कुछ और वेज आदर चमच नमक और इन सबको मैंने हलके से साथे कर लिया और अब ही साथे हो चुकी है इसको मैंने प्लेट में अलग कर लिया अब उसी कड़ाए में मैंने यहाँ पे बटर एड़ किया है मैंने देड़ चमच बटर लिया है तो मैं देड़ चमच ही मैदा लूँगी और यह देखिए एक चमच और यह आधी चमच और आपको यही रखना है आप कितना भी पास्ता बनाए मैदे और बटर का यही रखना है और कभी भी आपका वाइट सौस पास्ता खराब नहीं होगा इस तरीके से बनाने के बाद तो अब मैं इसमें आदा ग्लास मिल्क एड कर रह अब इसमें आप देख रहे होंगे कुछ लाउंस पढ़ गया आप चाहे तो इस पैटोला की हल्प से रिमूव कर दे या फिर कोई भी विसर लेके मेरी तरह इसको इसली रिमूव कर सकते हैं तो अब यह हो चुका है इसको टेस्ट करने के लिए मैंने इसमें एक स्पून ड आले क्योंकि इसमें बटर और चीज दोनों जाएगा तो थोड़ा नमक कम जादा हो सकता है अब मैंने इसमें आदा ग्लास दूद और डाल दिया मतलब टोटल मैंने एक ग्लास दूद यूज करा अब मैंने इसमें वान टेबल स्पून और गैनो और जो हमारी फ्राइड व जाए अच्छे से और अब मैं इसमें आड कर रही हूँ चीज वैसे तो अगर आप चाहें तो इसके भी कर सकते पर चीज से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा यहाँ पर मैंने चीज स्लाइस यूज करा आप कोई भी चीज यूज कर सकते इसको अच्छे से मिक्स करेंग मैंने इस पर थोड़ असा बेजल लीव से गानिश किया है तो रेडी है हमारा बहुत ही ईजी और जटपेट बनने वाला वाइट सॉस क्रीमी पास्ता तो वीडियो पसल आई तो लाइक ज़रू करें चैनल पने तो सब्सक्राइब करना ना भूलें थैक्स पर झाल